जब हम मान के चलिए Google Ads चलाना होता है कोई वीडियो पे या आर्टिकल पे या कोई प्रोडक्ट पे, तो उसमें हमसे 18 परसेंट लेता है और ये जो पेमेंट हम करते हैं गूगल गुड़गांव या गूगल मुंबई को करते हैं, मुझे मतलब एम एक्स वो नहीं गूगल इंडिया को करते हैं बेसिकली, ऐसे समझ लीजिए। तो उस पर अठारह परसेंट जी एस टी हमें देना होता है। तो अगर मान के चलो हमें एक लाख का ऐड चलाना है तो उसमें एक लाख प्लस अठारह हज़ार दूंगा तो एक लाख बैलेंस लोड होगा मेरे उसमें।
जी।
तो गूगल अठारह परसेंट जी एस टी ले रहा है हमसे, बट गूगल ही जब हमें पे कर रहा है, क्योंकि वो सारे एड्स कहाँ चल रहे हैं, गूगल के ही तो प्रोडक्ट्स पे चल रहे हैं, चाहे यूट्यूब हो चाहे हम एडसेंस के थ्रू ऐड लगा रहे हो। तो जब पब्लिशर को जो पैसे मिल रहे हैं वो पैसे दे रहा है सिंगापुर से या फिर आयरलैंड से, तो ये बीच का अठारह परसेंट फिर कहाँ चला जा रहा है?
जी। देखिए, जो आपने इंडियन गूगल पे सपोज कुछ ऐड चलाई तो आपने यहाँ पे पे किया एक लाख प्लस एटीन परसेंट, सपोज आपने एक लाख रुपए की ऐड थी प्लस अठारह परसेंट गूगल को पे किया एक लाख अठारह हज़ार रुपये, तो अठारह हज़ार रुपये ये आपके जीएसटी पोर्टल में क्रेडिट शो हो जाएगा।
हम्म। ओके।
अब सपोज आप किसी ब्रांड की प्रमोशन करते हैं, उनसे आपने फीस चार्ज की दो लाख रुपए, दो लाख प्लस अठारह परसेंट।
हम्म।
अब उस ब्रांड से तो आपने दो लाख प्लस अठारह परसेंट दो लाख छत्तीस हज़ार रुपये ले लिए।
हाँ।
अब छत्तीस हज़ार रुपये सरकार को देने थे आपको, लेकिन आपके पास अठारह हज़ार ऑलरेडी जो ऐड चला रखी थी वो तो वो इनपुट Tax Credit बोलते हैं।
देने थे, उसका पड़ा हुआ है, तो
अठारह हज़ार वो यूज हो जाएंगे उस, हाँ, और अठारह हज़ार रुपये ही आपको अब सरकार को रिमेनिंग देना होगा।
एडजस्ट हो जाएगा। अच्छा, और तभी लोग बोलते हैं कि अगर आपका कोई बिजनेस, मतलब जीएसटी अगर आपके पास है तो अगर आप बिजनेस से रिलेटेड कोई चीज़ परचेस कर रहे हैं तो उस पर आप जीएसटी इनपुट ले सकते हैं।
एग्जैक्टली। अब अब जैसे आप आपने लैपटॉप, क्योंकि आपकी फील्ड सर्विस कैटेगरी में आप, आपका सारा काम भी इनके थ्रू है, लैपटॉप है, कैमरा मोबाइल है, तो इन पे जो भी आपने इनपुट पे किया उसका आपको क्रेडिट मिल जाता है, उसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं अपनी आउटपुट सर्विस पे जो गवर्नमेंट को पे करना है टैक्स, उसको सेट ऑफ हो जाता है।
तो कई लोग, हाँ, जैसे मैंने अपने जी लैपटॉप से मोबाइल है, हाँ, हम्म। तो ये फ़ायदा नॉर्मल लोगों को नहीं मिलता है, जो जॉब करते हैं, जो सैलरीड लोग हैं उनको नहीं ये फ़ायदा है।
नहीं, उनके लिए वो कॉस्ट हो जाती है उसकी।
हाँ, ये सिर्फ बिजनेस वाले लोगों को है जिनके पास जीएसटी है। तो एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ, जैसे मैं मैंने किया हुआ है ये चीज़ तो मैं समझाता हूँ। ये कुछ तीन लाख का लैपटॉप है, तो इसमें तीन लाख में जो भी जीएसटी इंक्लूडेड होगा वो जीएसटी इनपुट हो जाएगा मेरे जीएसटी में। तो अगर मैं जो जीएसटी हर महीने फाइल करता हूँ तो उसमें से वो माइनस हो जाएगा।
बिल्कुल, जो आप
तो मेरे को एक तरीके से लैपटॉप सस्ते में थोड़ा पड़ा।
हाँ कह सकते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट पे डिफरेंट है।
इस पर शायद अट्ठाईस परसेंट टैक्स है, प्रोडक्ट के हिसाब से रहता है, तो लैपटॉप पे अट्ठाईस परसेंट टैक्स है, आप समझो।